दोस्तों इंडिया के अंदर में oneplus 12 जो है वो लीक हो चुका है और उसका प्राइस क्या है, उसके अंदर में क्या कुछ होने वाली है, वो सारे चीज निकल करके लगभग 90% आ चुकी है और सारे चीज को मैं बताने वाला हूं। क्या आप भी oneplus 12 5G smartphone का वेट कर रहे हैं? अगर वेट कर रहे हैं तो इस फोन के अंदर में क्या कुछ आने वाली है वो चीज आप एक बार देख लीजिए, फिर आपको समझ में आ जाएगी कि इसका प्राइस क्या होने वाली है, क्या कुछ है इसके अंदर में, सारे चीज को डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं और वीडियोस को बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं। तो अगर मैं सबसे पहले इस फोन की अगर परफॉर्मेंस की बात कर लेता हूं तो हो हो भाई साहब, मतलब पिछले 2023 में तो ये अपना सक्सेस रहा है। oneplus 11 या फिर नोट ले लो, 11R ले लीजिए, कोई फोन आप उठा करके देख लो, ये एक सक्सेस फोन रही है oneplus। तो इसके लिए एक लाइक बनती है कि ये बहुत ही ज्यादा अच्छा काम कर रहे हैं। और 2024 के अंदर में आने के बाद ये 23 जनवरी को ये फोन लॉन्च हो रही है इंडिया के अंदर में, बट बहुत कुछ अभी निकल करके नहीं आई थी। बट आपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है तो मैं किस काम का हूं तो मैं आज आपको बताऊंगा। तो अगर आप इसकी अगर परफॉर्मेंस को लेकर के देखोगे तो इसके अंदर में एट Gen 3 का प्रोसेसर जी हाँ आ रही है, जिसका अंततः स्कोर ही लगभग पता है कितना होता है, कम से कम 2 मिलियन से ऊपर, मतलब 20 लाख। कहां आज से लगभग 2023 के अंदर में हम लोग बात कर रहे थे कि 6 लाख 7 लाख होती है, तो काफी कमाल का इसका जो है अंततः स्कोर निकल करके आती है। बट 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 इस फोन के अंदर में आपको एट Gen 3 का प्रोसेसर देखने को मिलेगी, जिसका अंततः स्कोर ही 20 लाख है, मतलब 2 मिलियन उससे भी ऊपर है। मतलब कमाल का। आप इसमें तो छोड़ ही दीजिए कि बीजीएमआई जैसे गेम को तो आप छोड़ ही दीजिए, चिंग चोंग जैसे गेम जो कि बहुत ही ज़्यादा मतलब हाई लेवल का होता है उसको भी आप प्ले कर सकते हो इस फोन के अंदर में। तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है, प्रोसेसर इतना तगड़ा दिया गया है। बैटरी की बात कर लेते हैं तो बैटरी अब वो 5000 जैसे 4600 या फिर 4000 इस टाइप का जो था वो खत्म हो चुका है, 6000 इस टाइप का खत्म कर दिया गया है 2024 के अंदर में। और इस फोन के अंदर में जो आती है चौवन सौ एम एच का बैटरी आती है, साथ ही साथ 100 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आता है, 50 वाट का वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट आता है जी हाँ, और 10 वाट का रिवर्स चार्जिंग का, मतलब इतना कुछ दे दिया गया है इस फोन के अंदर में। आप समझ सकते हैं कि 50 वाट का जो लोग सभी लोग दे रहे हैं, फास्ट चार्जिंग दे रहे हैं, वहीं पे ये भाई साहब oneplus 12 वालों ने दे दिया है कि 50 वाट आप वायरलेस चार्जिंग कर सकते हैं विदाउट वायर का, तो ये कमाल का है। और वायर वाली जो है वो 100 वाट का आपका आती है, तो आप समझ सकते हैं बैटरी तो डेफिनेटली आपको एक दिन से ऊपर चलने ही वाली है। फ्लैगशिप लेवल का फोन है, 4 नैनोमीटर पे इसका जो है प्रोसेसर भी है, तो बैटरी कम ड्रेन होगी और यूज ज्यादा होगी, तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। अब साथ ही साथ अगर मैं बात कर लेता हूं तो इसका डिस्प्ले भी अपग्रेड हो गया है। जी हाँ, अब क्या अपग्रेड हुआ है वो चीज मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि इसमें जो डिस्प्ले है ये थोड़ा सा बड़ा भी हो गया है, 6.8 इंच का फुल एच डी। और ये जो है आपको एमोलेड पैनल वगैरह तो छोड़ ही दीजिए, इसके अंदर में एमोलेड पैनल के साथ 2K का रेजोल्यूशन देखने को मिलती है। जी हाँ, 2K का रेजोल्यूशन जो कि अभी तक 1.5 के अगर भी हम लोग देखते थे तो कहते थे वाह क्या बात है, मतलब फुल एच डी डिस्प्ले होनी चाहिए। बट आजकल ये डिस्प्ले आने के लिए लगी है 2K वाली रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले, तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है। 4500 ब्राइटनेस निट्स दिया गया है, वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी का जो है वो आपको फास्ट रिफ्रेश रेट मिल जाती है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। डिस्प्ले के मामले में काफ़ी अच्छी है बात है। एच डी आर टेन का सपोर्ट है, आप एच डी आर कंटेंट कहीं पर भी देख सकते हैं, स्ट्रीम कर सकते हैं, या फिर वो नेटफ्लिक्स हो, अमेजन हो या फिर यूट्यूब हो। तो ये बहुत अच्छी बात है कि मल्टीमीडिया में भी आप एच डी आर कंटेंट देख सकते हो, नेटफ्लिक्स वगैरह हर एक जगह पर। और साथ ही साथ इसमें एटमॉस डॉल्बी साउंड भी लगाया गया है, जो से, से आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो, क्योंकि अगर आपको ये फ़ोन में अगर आपको एटमॉस डॉल्बी साउंड नहीं मिलता तो थोड़ा सा मजा किरकिरा हो जाता। लेकिन यहाँ पे सोचने वाली बात ये है कि इस फ़ोन के अंदर में आपको वो सारे चीज़ मिलते हैं जो कि एक अच्छे फ़ोन में, फ़ोन में होना चाहिए। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है कि इस फ़ोन के अंदर में इतना कुछ मिलता है। बाकी छोटे मोटे सेंसर्स इन डिस्प्ले वगैरह या फिर आप देख ही सकते हो कि ग्रीन कलर वाली लीक होकर के आई थी, जिसके बारे में मैं बता रहा हूँ। अगर आप बैक पैनल भी देख रहे हो तो काफ़ी कमाल का आपको देखने को लग रही होगी। अब बात कर लेते हैं कि कैमरा क्या होने वाली है इस फोन का। तो कैमरा भी अपग्रेड हुई है, कैमरा का जो इसका साइज है वो भी थोड़ा सा बड़ा कर दिया गया है। और मेन जो कैमरा है वो भाई साहब कमाल का है। सोनी का सेंसर 808 एल वाई टी का लगा हुआ है, सेंसर्स लगा हुआ है जो कि 50 मेगापिक्सल्स विथ ओ I S आती है। दूसरा जो 64 मेगापिक्सल्स का पेरिस्कोप थ्री एक्स वाली जो है सेंसर्स वो लगी हुई है, तो ये पिक्चर के लिए बहुत काफी मस्त है। और 50 के जगह तो नहीं बट 48 मेगापिक्सल्स का इसमें अल्ट्रा वाइड एंगल का भी सपोर्ट मिल जाता है, तो है ना कमाल का। और अगर बात कर लेते हैं अगर फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट में फ्लैगशिप हो या फिर सस्ते हो या फिर महंगे हो, सारे फोन्स में बस वही आती थी 16 मेगापिक्सल्स की। बट इसमें कैमरा फ्रंट वाला भी, जो फ्रंट का जो कैमरा है वो भी अपग्रेड हो चुके हैं, उसमें भी आपको मिलते हैं 32 मेगापिक्सल्स का। जी हाँ, और आप इसमें 8K तक आप वीडियोस वगैरह शूट कर पाओगे, पिक्चर तो कमाल का ले ही सकते हो। तो इतना कुछ फिलहाल जो है अभी है वो निकल करके आई है। और अब बात कर लेते हैं कि प्राइस इसकी क्या होने वाली है। तो दोस्तों प्राइस जो है अभी अमेजोन पे लीक होकर के आ गई है 70,000। इसमें दो वेरिएंट आपको देखने को मिल जाएगी। लगभग जो है वो जो बेसिक वेरिएंट है वो ट्वेल्व जी बी रैम और टू फिफ्टी सिक्स जी बी का स्टोरेज, और दूसरा जो है सोलह G B RAM and एंड आप समझ सकते हो कि 512 मतलब पाँच सौ बारह जीबी का storage, L P D D R five X RAM है, U F S two point two के जगह पे 4.0 है। तो ये बहुत अच्छी बात है। जो टाइप U S B type C थी वो 3.5 कर दिया गया है, जो कि स्टोरेज वगैरह गेमिंग वगैरह जो खेलते हैं उनके लिए काफ़ी बेहतर होने वाली है ये फ़ोन। तो बस यही थी आज की वीडियो, और इसका जो प्राइस है 70,000 निकल करके आई है, लेकिन मुझे लगता है कि ये 60 से पैंसठ हज़ार में आपको देखने को मिलेगी। हालांकि आप में ये वीडियोज़ मैंने पहले भी लाया था, बट वो चाइनीज़ वेरिएंट थी जो कि आप लोगों ने बहुत सारे प्यार दिए थे। तो बस अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि जब ये फ़ोन लॉन्च हो जाती है तो मैं प्रॉपर फ़ोन लेकर के इसका कैमरा टेस्ट वगैरह रिव्यू सारे चीज़ को क्लियर करने वाला हूं, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियोज़ में, तब तक के लिए गुड बाय।